आज हम बनाएंगे brinjal RINGS। इसे मैंने दो तरीके से बनाया है, चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। शैलो फ्राइड रिंग्स के लिए मैंने बैगन को मोटा-मोटा स्लाइस में कट किया है। इसमें मैंने चावल का आटा, चाट मसाला, धनिया पाउडर, नमक और लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और साइड में रख दीजिए। डीप फ्राई करने के लिए मैंने बैगन की रिंग्स को पतला पतला कट किया है। देखिए कुछ इस तरह पतली पतली स्लाइस में कट कीजिए। अब इसमें सेम मसाला ऐड करना है, चावल का आटा, चाट मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और नमक। इसे भी मिलाकर आप साइड में रख दीजिए। कोटिंग करने के बाद रिंग्स को आप फाइव मिनट्स के लिए यूँ ही रखे रहने दीजिए ताकि जो भी मसाला हमने ऐड किया है वो बैगन के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। जिन बैगन के स्लाइसेस को हमने मोटा-मोटा कट किया था उसे हम पहले शैलो फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने एक कास्ट आयरन पैन लिया है, उसमें मैंने थोड़ा ऑयल डाला है और रिंग्स को अच्छी तरह से उस पर फैला लिया है। आपने इन रिंग्स को दोनों तरफ से अच्छी तरह से कुक करना है। बैगन बहुत ही जल्दी गल जाते हैं, इसीलिए आप इसे जल्दी-जल्दी पलट लीजिए। जब ये दोनों तरफ से कुक हो जाए तो आप इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए। अब जो स्लाइसेस को हमने थिनली कट किया था उसे हम डीप फ्राई करेंगे। तेल को अच्छी तरह गर्म होने दीजिए, देन उसे मीडियम फ्लेम पर लेकर रिंग्स को क्रिस्पी होने तक आपने तलना है। कुरकुरी और क्रिस्पी जब ये हो जाती है और थोड़ा सा अपना रंग बदल लेती है तब आप इसे बाहर निकाल लीजिए। इन रिंग्स को आप दाल, चावल या फिर पराठे के साथ भी सर्व कर सकते हैं या फिर इसे एज अ स्नैक भी ले सकते हैं। ऐसी और भी अनोखी रेसिपीज़ के लिए वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।